if q is equal distance from p and r find the values of x क्या कह रहा है देखिए यह हमारा कहीं पर q है 0 1 और यह हमारा कहीं पर p है 5 minus 3 और यह हमारा कहीं पर r है x6 ठीक है अब वो क्या कह रहा है find the value of x if this is 0 तो according to question क्या कह रहा है वो according to question p q is equal to kya हुआ ठीक है और हमें find भी करना है इसको इसमें कौन सा formula लगाएंगे distance formula या distance formula distance formula हमारा क्या कहता है x2 minus x1 का square plus y2 minus y1 का whole square का पूरा अंडर यह कहता है ठीक है सबसे पहले हमारा क्या आता है 4 पी एंड क्यों यहां पी यह हमारा x1 y1 हो गया यह हमारा x2 y2 तो पी क्यों किसके को लाया टीके सब्केर जो ऐस्च था थूराओ यह हमारा क्यों अगया अंडर रूट फोर्टी फट इतना अगया अंडर रूट फोर्टी उसके बाद हम क्या निकाल लेंगे क्या हुआ ठीक है और क्यों यहीं पर लिख देते हैं फोर क्यों एंड आर ठीक है कि यह हमारा x1 y1 यह हमारा x2 y2 क्या हुआ किसके एकको लागया x-0 का स्केर प्लस 6-1 का स्केर x2 y2 x2 y2 x2 y2 x2 y2 x3 y2 ç 6-1 किसकेर प्ल少로 4-1 यह हुआ क्या है खर प्लस 25 प्लसर प्लस प्लसर शजय 입ू प्लसर स्केर लेंगे both sides, both sides, square कीजी क्या आजगा, 41 is equal to x square plus 25, x square plus 25, ठीक है, तो 41 minus 25 is equal to x square, 16 is equal to x square, x is equal to plus 4, x is equal to minus 4, समझा है students, ठीक है, therefore, r के coordinates क्या है, 4, 6 and minus 4, 6, ठीक है students, तो अब हम क्या निकाल लेंगे, सबसे पहले 4, 6 के case में, अब हमी, क्यो र और, पी र भी तो निकालना है न, ठीक है, तो पहले हम लेंगे, क्यो र, क्यो र, क्यो अगर हमारा 0, 1 है, और r है हमारा, 4, 6, ठीक है, क्यो हमारा, 0, 1 है, और r है हमारा, 4, 6, तो ये क्या हो जाएगा, इसको हम थोड़ा सा short form में करेंगे, मिरे पास case नहीं है, 4 minus 0 का square, plus 6 minus 1 का square, 4 minus 0, 4, 4 का square, 16, 6 minus 1, 5, 5 का square, 25, solve करके क्या आगया, root 40, ठीक है students, अच्छा जे, उसके बाद, qr, qr, qr क्या करना था, हाँ, जब हमारा qr के बाद, हमने निकालना है, qr, अगर हमें qr निकालना है, अगर हमारा, उसको qr निकाल लेते हैं, q 0, 1 है, और r है, हमारा minus 4, 6, इस case में qr क्या हो जाएगा, minus 4 minus 0 का square, plus 6 minus 1 का square, that is your 4 minus 0, minus 4, minus 4 का square 16, 6 minus 1, 5, 5 का square 25, is equal to root 41, क्या अगर हमारा यह, अंडर root of 41, यह हमारा qr 4 ले लिया, minus 4 ले लिया, हमने क्या निकाल लिया, क्या हुआ, अब हमने क्या निकालना है, p r, p कितना है हमारा, 5 minus 3, और first case में r हमने क्या लिया, 4, 6, क्या लिया, 4, 6, ठीक है, तो पी र क्या आजे का हमारा पी र is equal to 4 minus 5 का square plus 6 minus minus plus 3 का square that is your minus 1 का square 1 plus 6 plus 3 9 9 is the 81 that is under root 82 ठीक है students पी आर उसके बाद क्या कह रहा हूँ क्या था अगर हमारा पी है 5 minus 3 और र कितना है हमारा minus 4 and 6 ठीक है तो यहार किसके को लोजेगा क्या था हाँ minus 4 minus 5 का square plus 6 minus minus plus 3 का square that is your minus 4 minus 5 that is your minus 9 minus 9 का square कितना हो जेगा 81 plus 3 3 जा 9 9 का square 81 that is your under root of 160 ठीक है तो अब हमने क्या देखा जब हमारा कोडिर आर का कोडिर आर की वेल्यू 4 है X की वेल्यू 4 है तो आर क्या बन गया 4 6 और जब X की वेल्यू माइनस 4 है तो आर क्या बन गया minus 4 6 और दोनों के cases में हमने PR और के वार को find out करना है इस questions में बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं वो सिरफ यहां पर कि उसके साथ दोनों बार दिस्टेंस नी पाख़ा है। एक स्टुडिन नेक्स पॉश्टिन